Hello guys, welcome back to my kitchen. आज मेरे किचन में बनने जा रहा है dhaba style paneer. उसके लिए हम फ्राई पैन को गरम कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा ही तेल डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच जितना। तेल के गर्म होते ही मैंने कुछ ये खड़े मसाले लिए हुए हैं, जिसमें मैंने मोटी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, कुछ दाने मैंने काली मिर्च के लिए हैं और लौंग लिया है। इसको तेल में हम अच्छे से भून लेंगे ताकि जो इसका फ्लेवर जो है वो अच्छे से रिलीज हो जाए। हमारे खड़े मसाले जो हैं वो भुन गए हैं अच्छे से, इसका कलर भी चेंज हो गया है। इस टाइम हम भुनने के बाद इसमें थोड़े से मैंने मोटे मोटे ये प्याज काटे हुए हैं, रफली चॉप किए हुए हैं, इसको हम इसमें डाल देंगे फ्राई पैन में। और इसी के साथ मैंने ये कुछ सब्जी ली हुई है, शिमला मिर्च मैंने काट रखी है, ये भी रफली चॉप की हुई है मैंने। कुछ हरी मिर्चें ली हैं और लहसुन लिया है, ये साबुत ही है, छिला हुआ है। और कुछ अदरक ली है, वो भी मैंने ऐसे रफली काट ली है। और मैंने कुछ लिए धनिए के स्टेम्स, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। कभी डाल के देखना, इसका फ्लेवर जो है धनिए के स्टेम्स का बहुत अच्छा आता है। अब इसमें मैंने रफली ये चॉप किए हुए टमाटर, इसको भी हम इसमें शिफ्ट कर देंगे। फ्राई पैन में मैंने सारी वेजीज जो काट रखी थी, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च, ये सब मैंने इसमें डाल दिया है। और इसमें मैं अब थोड़ा सा नमक डालूंगी ताकि ये सब्जियां जो हैं अच्छे से गल जाएं। और इससे मसाला भी जो है बहुत अच्छे से बनता है। और बिल्कुल इसमें मैं हाफ कप जितना पानी डालूंगी। इस टाइम मैं ये काजू भी डाल दूंगी और इसको हम ढक देंगे। सारी सब्जियां, मसाले हमारे सारे अच्छे से भुन गए हैं, अच्छे से सिक गए हैं, इसमें कच्चापन इसका ख़त्म हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको जार में डाल के मिक्सी में पीस कर इसको एक अच्छी सी प्योरी तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही गर्म है, अभी इसे या तो आप ठंडा कर लें, बिल्कुल अच्छे से ठंडा करके प्यूरी बनाना, नहीं तो छींटे जो हैं खुद के ऊपर पड़ने का डर लगा रहता है। गर्म होता है तो लिड बाहर निकल जाती है जार की। अब मैं क्या करूँगी कि कभी गेस्ट भी आए हों तो आप भी कर सकते हैं ऐसे। मैं ये सारी वेजेस मिक्सी के जार में शिफ्ट कर लूँगी। अभी ये गर्म है, बहुत गर्म है, देखिए आप भाप भी निकल रही है। अगर आपको कभी जल्दी हो तो आप इसमें क्या करें, चार से पाँच बर्फ़ के टुकड़े डाल दें इसमें, इस तरह से क्यूब्स डाल दें। और इसको जब आप पीसेंगे ना तो इसका बैलेंस गर्म ठंडे का बराबर हो जाएगा और कोई भी डर नहीं रहेगा छींटे का। फ्राई पैन को हमने गर्म कर लिया अच्छे से, अब इसमें हम तेल डालेंगे। जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो हम एक तेज़पत्ता डाल देंगे। और मैंने इस तरह से दो जीरे लिए हुए हैं, ये शाही जीरा है और ये सिंपल जीरा है। इससे स्वाद जो है सब्जी का दुगना हो जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल जीरा भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। जीरा हमारा अच्छे से भुन गया है, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। इस टाइम मैंने ये थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ली है, इसकी आधी तो हम इसी टाइम डालेंगे और आधी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। ये देगी मिर्च है कलर वाली, थोड़ी सी हम कुटी मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी और नमक डालेंगे। नमक आप अपने अनुसार बैलेंस कर सकते हैं बीच में। अब इसमें मैंने ये पेस्ट तैयार कर लिया था जो आपको दिखाया था। अब इस पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा, अच्छे से पूरे मसाले में मिक्स कर लेंगे इसको। इस मसाले को हम स्लो सेक पर ही भुनेंगे। आप बीच बीच में मीडियम कर लें फिर स्लो कर दें, मीडियम कर लें फिर स्लो कर दें। तो जितनी देर इसको धीरे धीरे स्लो सेक पे भुनेंगे तो इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आएगा और मसाला बहुत अच्छा तैयार होगा। अब इसको हम लगातार हिला हिला के इसको भूनते रहेंगे जब तक ये पूरा तेल ना छोड़ जाए। ये भुन जाएगा पूरा मसाला और उसके बाद थोड़ा सा तेल छूट जाएगा। मसाला अच्छे से भुन गया, देखिए तेल दिख रहा है ना, ये तेल छोड़ गया है, तो इसका मतलब ये अच्छे से भुन गया है। क्योंकि ये उबला हुआ तो पहले ही था, अब इसे टाइम लगना ही नहीं था। अब इसमें हम थोड़ी सी क्रीम ऐड करेंगे इस टाइम। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप घर की मलाई को अच्छे से फेंट के वो भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्रीम को और दोबारा से एक से डेढ़ मिनट के लिए इस मसाले को भुनेंगे।
दोबारा से देखिए ऑयल छोड़ गया है तो इस टाइम हमारी क्रीम भी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब जो हमने बाकी ये छोड़ा था ना हमने कस्तूरी मेथी को, ये मेथी हाथ में ले लेंगे और इसको क्रश करके ऐसे इसमें डाल देंगे और अच्छे से पूरी ग्रेवी में इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसमें एक उबाला आने देंगे। पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम सेक को बिल्कुल कम कर देंगे। अब मैंने पनीर लिए हैं, इस तरह से मोटे मोटे क्यूब्स में काट लिए हैं मैंने। अगर आपको ढाबे का स्टाइल चाहिए तो यही पनीर ऐसे मोटा मोटा ही काटें तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है और पूरा ढाबे का स्टाइल लगता है। अब बिल्कुल हल्के हाथों से इस पनीर को हम इस ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से। एक दो मिनट इसको भुनने देंगे इसमें, ताकि जो पूरा मसाला है, इसकी जो सारी खुशबू है इस पनीर में समा जाए। सब्जी हमारी तैयार हो गई है। इस टाइम हम डालेंगे धनिया, खूब सारा धनिया। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।